अब भी बच रहे हैं रात के साड़े बारा और मैं अपनी पढ़ाई कर रही थी आप देख सकते हैं तो फ्रेंड्स मेरे मन में खयाल आ रहा था कि मैं कितना स्कोर करूँ एट लिस्ट कि मेरा जो है सेलेक्शन पक्का हो जाए तो मैंने कुछ प्रीवेस यह उस कट आफ सिखा के देखी और कुछ अनलेसिस भी किये लेकिन उसका कुछ खास असर निकला नहीं क्योंकि एक तो पैटर्न चेंज हो चुका है और जो इंटर्व्यू का पैटर्न था वह भी चेंज हो चुका है तो जितने भी लोग यूट्यूब पर यह बता रहे हैं कि इस पार की कट आफ और 140 या 150 प्लस रहेगी तो मुझे ऐसा कुछ भी नहीं लगता फ्रेंट्स यह टोटली डिपेंड करता है कि जिस टाइम पर हम एक्जाम दे रहे हैं उस टाइम पर कॉंपेटिशन कितना है कितना बच्चे सीरियस होकर पढ़ते हैं कितने बच्चे पेपर को ऐसे मज़े मे ले लेते हैं कुछ spatितों मतलब पस ऐसे होते हैं जो उस फॉर्म भर देते हैं कि यह चेक करने के लिए कहिʃक्जाम कर लेवल कैसा आता है और शयद बीव निए ओपराग्ण बार तो हमारा सेलेक्शन होगा कि नहीं होगा तो देखें बात रहें कट ओफ की तो देखें यह बिल्कुल भी हम एजिम करके नहीं चल सकती कट ओफ कितनी जा सकती है यह तो जब पेपर आएगा और जब इंटर्व्यूस लिए जाएंगे बच्चों से डाटा लिया जाएगा कि कितना स्कोर रहा तब जाकर ही कुछ आइडिया लग सकता है अब मैं बात करते हूँ कि क्या सेफ स्कोर होना चाहिए क्या हम कितना लेकर आएं कम से कम कि हमारा सेलेक्शन हो जाएगा तो फ्रेंड्स देखिये आप जितने मैक्सिमम नंबर लेकर आसकते हैं उतने मैक्सिमम लेकर आईए क्यूंकि जितने जादा नंबर होंगे उतनी ही जादा chances होगे selection होने पर exam की cut off लिर करने का मतलब ये नहीं कि आपका selection हो गया है क्योंकि interview भी होगा और interview में जो marks बिलेंगे plus में जितना भी हमारे marks exam के अंदर आएंगे उन दोनों के basis पर हमारा selection होगा माल दीजिए कि आपके marks उतने ही हैं जितने की cut off के लिए होने चाहिए और interview में कम है तो आपका selection नहीं हो पाएगा चाहे आपने exam तो या किया हो चाहे ना किया हो तो friends इसलिए हमें जितना चाहे उतना जादा marks रखना है क्योंकि अगर in case हमारा interview की इसी भी वज़े से अच्छा नहीं जाता है तो at least जो हमारे chances are selection होने के वो high रही इसलिए ये सोच के तयारी मत कीजिए कि बस मुझे तो 140 वानिया और काम हो गए ये हमारा सीटेट नहीं है ये KVS है हम KVS की तयारी कर रहे है इसे हमें finally में एक अच्छी खासी जॉब मिल जाएगी तो ये सोच के तयारी मत कीजिए का कि 140 या 150 का स्कोर चाहिए या सिर्फ इतना ही स्कोर चाहिए कि बस हम पास हो जाए ये सोचिए कि मैं maximum से maximum कितना स्कोर कर सकती हूँ या कर सकते हैं इसे साब सबसे तयारी रहे हैं अभी फैंक मुझे बहुत जादा नहींदारी होती है मेरा बेटा मुझे बिल्कुल भी नहीं सोने देता है तो मैं ये नहींद अच्छे से पूरी करूंगी फिर कलों से दिन में खेलने लगा कर फिर इतनी बढ़ाई गांटी नहीं करूंगी सच में केविस की तयारी करने में हालत खराब हो रहा है साथ ही साथना मतलब बहुत जादा मतलब— हड़क हो ही किसे से लिप अगज अगयता है है तो सच में मतलब स्मझ भी नहीं आ रहा कि तयारी कैसे होगे तो हम्हें अपने अपको मोटिव Nora रखना है क्योंकि घबराएंगे तो वैसे भी कुछ नहीं होने वाला वह सोचके चलिए जितनी तैयारी हमारी होपाई की उतनी सबकी होपाई की तो जादा बड़ा नहीं लेना है और तैयारी करते रहने है तो चलिए फ्रेंड्स बाबाय मिलते मेरी नेक्स वीडियो में